नश्कार आदाब मैं हूँ रोई सिंग और टॉपल डॉट कॉम पर एक बार फिर से आप सभी खाब बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ सर्दाना इंटरनेशनल स्कूल एक ऐसे स्कूल जहां सिर्मत्य प्रदेश नहीं बलकि दुनिया भर के बच्चे आते हैं आइटी और डॉक्टरी की ऐसी बहुत सी प्रतियोगी प्रिक्षाएं हैं जिनकी तयारियां करने के लिए प्रतिश प्रदा के इस दौर में पैरेंट्स हमेशा ही इस बात को लेकर तनाव में रहते हैं कि आखे बच्चों के लिए एक सही स्कूल या कोचिंग इंसिटूट के रूप में किसका चुनाव किया जाए वे सही भी हैं क्योंकि कई बार कोचिंग संस्थाएं वादय तो करती हैं लेकिन उन्हें निभा पाने में सक्षम नहीं होती कारण है कि इन नामची इंसंस्थाओं में फेकलिटीज का इस्तर वैसा नहीं होता जैसा कि उपरी तौर पर विज्ञापनवादी के माध्यम से दिखाया जाता है पैरेंट्स की इस परशानी को हल करने वाला टौप रैंक के साथ भारत में सरवाधिक सेलेक्षन प्रतिशत देने के साथ मध्यपदेश की और ध्योगिक नगरी देवास में एक स्कूल और कोचिंग इस्टूट ऐसा भी है जहां विकत 26 सालों से IIT JE में All India 243 रैंक प्राप् ललित सरदाना फिजिक्स कमेस्ट्री और मैस जैसे महत्रपून सब्जेक्ट्स खुद ही पढ़ाते हैं जी हां दसरदाना इंटरनेशनल स्कूल का संचालन सरदाना सरो सरदारा मैडम के द्वारा किया जा रहा है खास बातिया है कि धाई दसक से भी अधिक समय से अध्याप दसरदाना स्कूल के संचालक और अध्यापक ललित सरदाना कहते हैं कि भारी भरकम फीस और संस्थाओं में बड़ी संख्यामें बच्चों की भरती को लेकर चिंतित पैरेंट्स के मन में कई सवाल उठते हैं जैसे इस संस्था के बीच उनके बच्चे पर विशेश रूप से ध्यान दिया जाएगा यह नहीं कहीं अपनी मेहनत का पैसा गलत जगय तो नहीं लगा दिया गया उनका बच्चा अच्छा पढ़ने के बजाए और कमजोर तो नहीं हो जाएगा ऐसे बहुत से टेंसन्स होती हैं कारण है कि अधिकान्स फेकल्टी केवल उन्हीं बच्च स्कूल की प्रक्षाओं में धिरे-धिरे पिछडने लगते हैं और एक समय ऐसा आता है या तो वे कोचिंग छोड़ देते हैं या फिर स्कूल छोड़कर किसी डेमी स्कूल में चले जाते हैं दस्रदाना इंटरेशन स्कूल में हम बच्चों के भविष्ट को सवाडने में दस्रदाना इंटरेशन स्कूल की साख सिर्फ देवास या आज़ पास के छेतों तकी सीमित नहीं है बलकि पूरे देश के अलगलग कोनों से विद्यार्थी स्रदाना सर्चे पढ़ने के लिए मद्ध्यपदेश के देवास पहुंसते हैं सदाना सर और सदाना मैडम इस तरीके से सभी विष्यों को पढ़ाते हैं कि आज इंटरनेट पर 81 प्रतिसर से अधिक विद्यार्थी इनके पढ़ाने के कॉंसेप को सरवसेश मानते हैं जब से स्कूल शुरू हुआ है तब से यह आश्चर जनक गती से आगे बढ़ा है और पढ़नाम के जो ग्राफ हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं कम समय में चातुनिश स्कूल के अंतरगत किसी भी सैचरिक संस्थान के इत्यास में ऐसे परणाम पहले कभी नहीं दिखाए हैं जैसे सदाना सर के कॉंसेप को समझने के बाद बच्चों ने परणाम दिखाए तो मद्यप्रदेश के देवास में एक ऐसा कोचिंग इंसिटूट है जो आपको वो सारी फैसिलिटी देता है जिससे आप संसकार अनुसासन के साथ सिक्षा विवस्था को सुर्णिम इस्तर तर ले आ सके बहुत बहुत धन्यवाद